तो स्टुडेंट्स यूनिक ऑनलाइन गुरू के यूटूब चैनल पर एक बार आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरा नम ब्रह्मदेव पंडे है और हम जावा प्रोग्रामिंग की सिरीज स्टार्ट कर शुके थे हमने पहली क्लास में कुछ टॉपिक्स पढ़े थे जावा से लेटेड और प्रोग्रामिंग से लेटेड तो आज हम पहले पांच में उन टॉपिक्स के पहले 5 में उनका हम द और प्रोग्रामिंग से जावा से पढ़ने में पढ़ना है कि प्रोग्रामिंग क्या होता है, क्यों करते हैं, क्या यूजर से इसके, तो उसके लिए सबसे पहले हमने पढ़ा था कि कुछ बेसिक टरम्स होते हैं, जो प्रोग्रामिंग से रेलेटेड होते हैं, जिनको सब्सक्राइब करते हैं तो इसमें पढ़ेंगे हम अपना की हां स्विचेज होते हैं हमें बेसिक अब्स्ट्रक्शन लेके चल रहे हैं सब्सक्राइब करते हैं। कोई यह कि मतलब कम्पिटर को कोई भी ऐसा कमांड या कोई भी ऐसा ओर्डर उसको एक इक पॉर्दिकूलर टास्क कॉप्लिय। करने के लिए 52 वें और रहन दिया कुछ चायी बनाओ या कुछ करो, एक ग्लास माई लाओ या दरवाजा बंद कर दो, यह instruction है, तो instruction क्या होता है, कोई command या order जो हम computer को देते हैं, तो computer की sense में instruction वही होता है, जो computer को कोई command देते हैं, कोई order देते हैं, उसे instruction बोलता है, फिक program क्या है, program a set of instructions, मतलब एक instructions का ऐसा group है, जो sequentially कई सारे instructions ज execute होंगे, तो उसे program कहते है, a set of instructions, फिक programming क्या थी, a main point हमारा programming क्या है, तो एक program को लिखने का, यानि instructions के set को लिखने का जो तरीका है, जो process है, उसको हम कहते है, programming, programming क्या है, the process of writing a program, is called programming, और programming language क्या है, language पता आई है, भाषा जिससे हम किसी दूसरे वेक्ति से है, किसी दूसर और से अपनी जो emotions है, अपनी feelings है, अपनी बातों को communicate करते है, उससे आपस में share करते है, तो programming language क्या है, वो language है, जिसमें हम computers को, जो computer होते है, उनको हम अपनी भाषा में, अपनी भाषा में समझाना चाते है, कि हाँ, ये चीज करनी है, तो उसके लिए हम use करते है, programming languages का, प्रोग्राम लिखने के लिए, जिस language का use होता है, उस language को बोलते है, computer के programming language, तो a language used to write computer programs, फिर classification of programming languages, फिर classification का मतलब यह था कि कैसे programming languages धीर-देवलप होई, मतलब पहले basic में programming languages कैसी होती थी, फिर उनको क्या उनमें changes किये गए, फिर आगे क्या changes किये गए, और अब किस stage पे ह आया था हमारा machine language, जिसे हम low-level language कहता है, यह वो language थी, जो 0-1 की form में होती थी, binary form में, 0-1 का मतलब वही है, switches का on or off, तो वो एक दब basic form में थी है, उसे हम machine language कहता थे, उसके बाद उससे, जब वो थोड़ा सा उसकी complexity बढ़ने लगी, problems होने लगी तो लोगों को, जिस जिनियस binary numbers होते थे, binary में जो phrases होते थे, चोटे-चोटे words के, उनको एक English में नाम दे दिया गया, English word उनके लिए उससे काम दे लगा, तो उसको assembly language थी हो, add, subtract, इस सब के लिए, उनमें phrases दे दिया गया, तो उनसे machine language के comparison है, बहुत आसान होगा, उसके बाद हमारा आया कि assembler, तो चुकि computer है machine language समझता है, तो machine language में assembly language को translate करने का काम, जो software करता है, उसे हम assembler कहा देते हैं, और फिर आती है हमारी, जब machine language के समस्या आई, कि machine जब programs और बड़े होने लगे, computers और ज़्यादा फैनले लगे पुई दुनिया में, तो machine language, assembly language फिर समस्या करने लगी, problems होने लगी, assembly language फि use की गई, मतलब जिनमें हम English में जातना instruction देते हैं, pure English में, और pure English क्या, English क्या ही words होते हैं, वही syntax होते हैं, उनी का use करके हम यह programming करते हैं, तो उसके लिए जो languages develop की गई, उन languages को कहा गया, high level languages, HLL, इनमें C, C++, Java भी उनी का part है, Python है, यह सब languages जो है, यह high level languages में आती है, तो य यह होगा, programming की जो generations थे, कि कौन कौन सी languages कैसे कैसे develop होई, उसके बाद हमारा आया थे, कि जो इसे translator हमें assembly के लिए चाहिए था, वो इसे translator हमें चाहिए था, high level languages के लिए भी, तो high level languages के लिए translators दो टाइप की होते हैं, एक assembler, ओ, sorry, एक compiler और एक interpreter, compiler होता है, वो क्या करता है, एक बार में binary file यानी machine language में convert कर देता है, तो computer उसको processor आराम से process कर लिता है, इस type के जो translators होते हैं, उन्हें कहते हैं, compilers, compiler कौन कौन सी languages use करती है, C use करती है, C plus plus use करती है, Java भी use करती है, ऐसे और भी languages हैं, जो compiler use करती है, जिन में से main example CM ने दिये है, Java, C, C plus plus, यह सीधा high level language क पूरा program को उठा के एक बार में convert कर देता है, machine level language में, यह था हमारा compiler, फिर जो हमारा दूसरा term था interpreter, interpreter भी एक type का translator ही होता है, जो high level language को जाके machine level language, यह लो level language में change करता है, machine language में change करता है, लेकिन कैसे करता है, उसको थोड़ा सा काम करने तरीका अलग होता है, वो क्या करता है line by line करता है, एक line को उठाता है, compile करता है, मतलब, sorry, उसको change करता है, उसको execute कराने के लिए सीधा processor को देता है, फिर दूसरी line fetch करता है, उसको translate करता है, उसको processor को देता है, तो interpreter line by line काम करता है, यह हमारा compiler और interpreter concept, फिर हमने कि कौन कौन सी languages compiled होती है, कौन कौन सी languages interpreted होती है, उन बहुत जादा से जादा लोग इसमें इन्वाल्व होने लगें जादा जादा लोगों को इंट्रस्ट आए लगा तो वो नहीं नहीं लांगुजिस डवलफ करने लगें पुरे उस्ट जो है बहुत लगबी है लेकिन हम पर उसकी बात करें जो trend इंट्रेंडइंग वैंगोज़ट जो कि बहुत tightly तो फिर हमने clear कि compiled and interpreted दोन और कैसे हो सकता है Java तो क्या हुआ कि जो नॉर्मल languages होती है, जो compiled होती है वो क्या होती है, सीधा source code उनका जो होता है वो जा करके machine code में convert होयाता है जैसे यहाँ पर हमने clear किया था, source code जो होता है वो सीधा उठा करके interpreter हो या compiler हो उसको सीधा machine code में change कर देता है और प्रसेसर उसको execute करता है लेकिन जो java है उसमें थोड़े सी अदल टेखनीक रूज की गई है वो टेखनीक क्या है कि java का जो है वो पहले compiler जो होता है java का वो पूरे प्रोग्राम को पहले एक type के byte code expression machine code में change करता है इसे byte code कहते है और वो byte code क machine एक software होता है जो java को में run कराता है jvm वो समझ पाता है फिर वहाँ jvm का का काम क्या होता है कि वो interpret करता है वहां पे मतलब एक by एक one by one line उठाके वो processor को यहां पे change करता है convert करता है उसके machine के लिए जो आपे processor है उसको देता है तो यहां पे compilation का step होता है यहां पे और यहां पूरा interpretation का step होता है, इसलिए Java जो है, वो compiled और interpreted दोनों categories में आती है, Java को इसलिए हम compiled भी कहता है, interpreted भी कहता है, और यही extra layer जो JVM की है, वो ही इसको Java को extra security देती है, क्योंकि कोई भी language में अगर कुछ लिखा है code, बाकी languages में वो direct compile होके सीधा जाता है प्रोसेसर के पास, execute होने के लिए, तो वहाँ पे जो programmer है, उसके पास राइड हो जाता है, कि वो कुछ ऐसे काम कर सकता है, जो कि हमारे प्रोसेसर को हमें system को harm कर सकते हैं, नुक्सान पहुचा सकते हैं, अपना code यूज करके, क्योंकि वो compile होने बास सीधा प्रोसेसर के से आके interact करता है code, जावा में ऐसा नहीं है, जावा मेरे प्रोग्रामर ने जो भी के लिखा, वो पहले byte code में change होता है, उसके बाद Java virtual machine जो है, जो किसी और ने बनाई है, जो पूरी Java की community है, Sun Microsystems ने develop किया, उन्होंने बनाए इसको, तो उन्होंने कुछ इसके लिए, कुछ particular rules रखे हैं, कि प्रोसेसर से भाई, ऐसे ही type के interactions हो सकते हैं, इस type के interaction नहीं हो सकते हैं, मतलब आप processor को direct memory को, आप modify कर रहे हो, direct memory को आप इधर से उधर interchange कर रहे हो, ऐसी memory जो कहीं use हो रही है, आप उसको जाके destap कर रहे हो, ऐसी चीज़ों को permission JVM नहीं देता है, तो इसी वज़े से Java जो है secured माई जाती है, क्योंकि यहाँ पर जो भी लिखा आएगा, वो पहले JV के through होके तब processor के pass पहुचेगा, तो उसमें कोई भी समस्या होगी जैसे, कोई भी security disk होगा, तुरंत JVM महा से उसका जो आगे का execution हो बंद कर देया, कि भाया यह जो प्रोग्राम लिखा गया है, एक कुछ problematic है, processor को परिशान कर सकता है, तो मैं इसको processor के पास आप जाने ही न division की हमने क्या पढ़ा था वहाँ पे, अब आगे कुछ concepts से जैसे हमने अभी पढ़ा कि Java के बारे में कि compiler interpreter पढ़ा हमने, आप कुछ हैं, terms हैं जो और use होते हैं terminology में Java के, या programming के terminology में जो और terms use होते हैं, उसमें से एक term और important term है linker, linker क्या होता है, तो आज की जो topics हैं, उनमें सबसे पहला topic क्या है, उनमें सबसे पहला topic क्या है, जो आज की topics है, उनमें सबसे पहला topic है, linker, linker क्या क्या काम होता है, प्रइब निगे ऐसे यहां कोगते हैं यहां यहां पे लिख दिया यहां यहां पर प्रोग्राम हमें ने लिख दिया लाइन बाइन बाइन जो भी प्रोग्राम था वो लिख दिया हमने वो यहां से कंपाइल होके compil लो compilation का step यह interpretation का step हुआ तो java की case में चूकि हम बात कर रहे है जाभा हमनों आगे पढ़नी है तो हम compilation कहेंगे, क्योंकि यहां पर इस stage में compilation ही होता है, तो यहां से program compile होके, जाता एक special type का code बनता है, क्या बोलते हैं उसको, यह जो code है, इसमें वो थे byte code, जावा बाइट code, और यह क्या था हमारा, यह source code था, यह term याद रखिए, कि जो program हम लिखते हैं, जो text format में हम लिखते हैं, पूरा one by one ABCD करके, उसे हम क्या बोलते हैं, source code, जो program user लिखता है, जो programmer जो लिखता है, उस program को, जो text file पूरी आती है, उसको हम बोलते है source code, अब उस program का, वो source code है, उसके बाद, जब compile हो जाता है, जो javac, ऑख कह सकते हैं, javac, यह compiler, जो होता है, यह compile करके, उसको special code में change करता, इसे बोलते हैं byte code, इसमें change हो गया, हो जो इसको बाद में फिर क्या होता है, च cancelled होने के बाद में, जब processor के पास जाना होता है, सब्सक्राइब रियल वर्ड के एक्जांपल्स हम हमेशा लेते रहेंगे क्यों कि प्रोग्रामिंग जो होती है वो इसलिए बनाई ही गई है कि रियल वर्ड चीजों को हम थोड़ा सा अपने हिसाब से कैसे उनको चेक करना है कैसे चेंज करना मतलब अपने सिमुलेशन जैसे कहते हैं जिसको क रियल वर्ड चीजों को सॉफ्ट्वैर वर्ड में ले जाने के लिए हुआ है जैसकि जो बैंक अकाउंट होता है का बेटेटी है कोई इंसान है कोई आदमी अवरत है कोई लड़का है जो एक अकाउट को होल्ट कर रहा है और वही चीज जैसे फॉंक्षन जो उसके होगे रियल वर्ड में बैंकिन संबंदित मतलब पैसा निकालेगा जमा करेगा अपना बैलेंस चेक करेगा यह सब चीजें क्या है कि रियल वर्ड की चीजों को सॉफ्वियर वर्ड में उनके बराबर का सॉफ्वेर वर्ड में रियल वर्ड की चीज़ें क्रियट करना मतलब रियल वर्ड में अगर कोई account holder है तो उसको software में करेंगे सकता है तो प्रोग्रामिंग में हम रियल वर्ड के एक्जामपल ही लेंगे जाद अतर क्योंकि रियल वर्ड का ही जो हमें use करके प्रोग्राम बनाना है तो रेल वर्ड से इसका जो हम निगा थे कि लिंकिका जो बहुत बाड़ा प्रॉसर जैसे हैं अगर कोई मान जा आपको प्रोग्राम और गनाइज कराना एक चोटा सा सपोसे बड़ी पार्टी है वो और गनाइज करानी आप बहुत बड़ा प्रोग्राम नहीं है फिर भी बहुत दिक्कत हो जाएंगी हो सकता ही कर लेगा बहुत ज़ादा मेहनत करेंगे बहुत ज़ादा टाइम लगाएगा पिर कर लिए तो उसका अल्टरणेटिफ हां निकालते हैं एक असान तरीका यह वह क्या होता है कि काम को distribute कर देते हैं चोटे चोटे पार्ट में तोड़ देते हैं ऐसे भी या तुम दोनों चले आना बाजार से केक ले आना और जो कुछ भी खाने का सामाः मिठाई है लड़ो लेके आना एक आदमी को दे देते हैं काम कि तुम जाना यह पर सामान को सर प्रॉब्लम होगी तो इसी सेम कॉंसेट को यहां पी यूज किया गया है जब प्रोग्राम आपका एक छोटा सा है सब्सक्राइब करना है तो वह एक बार में हो गया लेकिन जब बड़ा काम है आपको एक बैंकिंग को सॉफट्वेर बनाना है या फिर आप बैंकिंग यहां यह स्टूडेंट का यह नाम है यह रोल नंबर है यह पापा का नाम है और एक्सेटरा बहुत साई चीज़ें होती है वह एंटर करेगा और फिर जब काम होगा वहां से उसको डेटा को फिर से उठाएगा और उस सामने वाले को प्रिंट करेगा यूजर को जब चाहि पॉसिबल नहीं है किसाब से पॉसिबल नहीं है बहुत मुश्किल होगा आप कर नहीं पाएंगे तो क्या करते हैं उस प्रोग्राम को छोड़े पार्ट में तोड़ देते हैं जो कोड हम लिखते हैं पूरा प्रोग्रामिंग करते हैं चोड़े पार्ट में तोड़ देते ह मौ riul बोलते हैं चूटे से पार्ट को मॉडिव बोलते हैं कि यह मॉडिल का है इससमों करें होगा बैाइज च्टोष पर गुद्टर है उसमें डेटा एडा चमिल जाएक थो सेव करें गए प्तिb कि फायल में अर्ट क airplanesa एक मौडियूल और है most suppose एंबोन है यह module M2 है इसका काम क्या है read data मतलब यह data जो है यूज़ सारा data यह यूज़ से read करेगा ऄसे मलगगेगा data input करेगा जďला और काम के सकते हैं? उसके बास एक नाम थे। रॉटिल हम तोड़ देंगे, gitik ona देटा की प्रिंटपर रॉकिया है, दिछ हम आग भी देटारं ब sitäटब की अन्- िचाए मेड़ है तो जब उसको काम लाए तो कैसे जानेगा उसको अपनी काम को बहुत तेज और आसान बनाने के लिए कर रहे हैं किया जा सकता है काम में एक आधमी ही पूरा बट्रीट का पूरा जो कामें कर सकता लेकिंग उसको बहुत प्रेशर पढ़ जा determiner का बहुत ज्यादा जाएगा दुने में लग जाएगा पूरा दिन कि प्राब्लम कहा है कहां से अगर इस टूडेंट का डेटा अगर राम है तो श्याम क्यों प्रिंट हो रहा है यह आपको देखने दिन पर चला जाएगा कि क्यों ऐसा आ रहा है इसलिए मॉडिल को यूज करते हैं अब आपको समझ में आया कि यहा अ या सब्सree two ने हैं जैकर पाए ठीक से डेटा यह फिर टेसे प्रेंट रहा पार आपका जो यह एक्सट्रा ओवर हैड था यह तो बच गया ना यह बच गया मतलब आपको m2 m4 मतलब mieć नहीं है M4 का क्या काम होगा ? M4 कहा काम होगा ? já pena का देता को रट्रीव करना tat की मतलब क्या होता है ? र हर री मतलब अधिलय काम है सक विल्टा मतलब जो आप असी न criticize कम्प्यूटर में data को खते है इसका विल्टा इसी थी वाइत आप उस Employee देटा को रीड करते हैं, जहां पर आपनी स्टोर किया होता है, जैसे हम उताइ कोई चीज दिमाग में याद कर लेते हैं, उसके बाद दिमाग से उसको याद करने कोशिश करते हैं, कि आप रिकॉल करें फिर से, कि हाँ यह याद किया था हमने, तो वो है रिट्रीवल, डेट का रिट्रीवल, तो M4 क्या गरेगा, डेटा को रिट्रीव करेगा, मतलब डिस्क में हमने जो सेव कर दिया कम्प्यूटर में, वो उसको फिर से रिट करके, इसके लिए पर प्रिंट कराने काम के लिए M3 को देगा, तो यहाँ से फायता क्या हुआ, कि हमने M2, M4 का हमें ज पूररा करें कि वो मदूल की अगई करें कि भंधाएम से गया, इसके हमें को फिर यूज़र करेंगे हम इसको जह को यूज़र प्रिंट करेंगे और कहिं नहीं से रिट्रीव होता रहेगा, यह सब एक महीं है, एक में mixed up है, तो बहुत समस्या हो जाएगी, नहीं हम कोई सम पूरा देखना पड़ेगा यहां पर क्या है केवल हमारा फोकस M1 और M3 पर रहेगा बाकी पार्ट से हमें कोई इशू नहीं है वहां पर चाहिए जो हो तो यह फायता होता है मतलब प्रोग्रामिंग हो घाती है यहां यह हमारा यह करेगा यहां यह काम लेना है और फिर दूसरी असानि क्या होती है ऑफिर बगोकी तो अ अब है यहां पर हम जाएंगे डीबगिंग स्टेप में, वह भी आगे हम पढ़ेंगे, डीबगिंग क्या होते हैं, फिलाल यही है डीबगिंग, कि समस्या आ कहां से रही है, तो जब हम डीबगिंग करते हैं, मतलब जो समस्या ढूंडते हैं, तो यहां पर हमें जो modular form में होता है, यह modules में तो बहुत आसानी होती है, तो यह थे पूरा process, यह process पूरा किस लिए था, सिर्फ और सिर्फ इस लिए, कि हमारा data का जो reading writing है, वो बहुत ही इससे आसान हो जाता है, तो क्या हुआ, यह जो है, यह अलाग अलाग modules रहेंगे, और फिर उनको जब main processor की पास जाना है, जब processor कोई मिलना है कि अब execute करना start होगा, वहां पर काम आता है, हमारे linker का, यह क्या करेगा, linker का काम यह होता है, कि different, different जो modules हैं, उनको एक साथ combine करना, फिर से अगर रियल वर्ड का example वही लें, तो बड़ सामान आता है, यहां यहां किया, तुमने यह काम की बार्गार मोजे देना, सब सामान लाक wide के सहने से और उनको ठीक है, सब सामय झाते होगे यह काम ऐसे होगा, इसको आगे करना है, फिर वो पुरा program को एक तरह से organizer हमें होता है, जो पूरे program को अपना देख रहें करता है, ह इहां सबने अपना काम थीक से किया और प्रोग्राम काम थीक से हुआ तो आगे उसको अगे बढ़ाना और कि यह क्या करता है कि सारे मॉडिल को एक जगह इकठा करता है मतलब सारे मॉडिल को यह सीक्वेंस हम चाह रहे होते हैं वो लिंकर उस सीक्वेंस में मॉडिल को इकठा करता है और पूरा एक आराम से पूरा एक मॉडिल बनाता है क्या फाइदा होता है उससे कि पूरा मॉडिल ज यह प्रोशेषर जो है वह अपना पूरा प्रोग्राम एक्जीक्यूट कर देगा पूरा जो भी हम्या काम करना है वह हो जाएगा तो Linker का में बस काम यही होता है कि सारे data को लिंकर का काम डिया होता है सारे मॉडियूल को आपस में साथ में Mix करना मतलब एक दूसरा सब लिंक करना Linker का नाम जोड़ना आपस में यह एकाम Linker का तो यह हमाँ था concept Linker का अब हम चलते हैं देखते हैं Linker के बाद Linker तो हमारा यह हो गया यहां से हमारा लिंक करके जो रहेगा लिंकर यहां पर आएगा लिंक करके final module जो है जो हमारा final module है link करके वो हमारा आगे JVM को चला जाएगा यह फाइनल मॉडियूल है, फाइनल, यह हमारे जीवेम को चला जाएगा, वो अपने आप इंटर्पेट करके यहां से प्रॉसेसर को देदेगा, यह काम होता है लिंकर का, अब अगला जाते हैं, अगला टरम देखते हैं, लिंकर तो हमारा हो गया, एक और है, टर्म है, बहु होता है, यह टर्म को जानने से, तो टर्म क्या है, लोडर, यह टर्म जो हम सीख रहे हैं, यह प्रोग्रामिंग में हमको यह है कि हमको बेसिक समझ देते हैं कि कैसे प्रोग्रामिंग में, एक्चुली में कम्प्यूटर जो है, वो प्रोग्राम को एक्जिक्यूट कैसे कर र बाइड को जाएगा जाएं, जो यहां से ओर डेटा को रिड करेगा प्रोसेसर, वहाँ पे लोडर का, का काम किसका होता है, Loader का, Loader मतलब loading करना, Loader का क्या मतलब हो जाएगा, Loader का क्या काम हो जाएगा, जो Loader है, इसका काम क्या हो जाएगा यहाँ पे, to load the data, the instructions हम अगर precisely कहें, instructions हमें जो है, instructions and data, मतलब instructions and data, instructions and data का क्या मतलब है, आगे हम थोड़ा सा मज़ते हैं, फोड़ा सा focus के देखें, instructions and data into the memory, memory, memory में लोड करना, किसके लिए, for its execution, किसके लिए करना, for its execution by processor, क्या होता है, कि जो instructions and data है, instructions and data का क्या मतलब है, instructions and data है, उनको memory में लोड करना, किसी लिए, कि वो processor उनको execute कर सके, memory, instructions and data हमने क्यों लिखें, instructions and data का मतलब यह है, आपने जैसे लिखा, c equals a plus b, suppose, यह आपने लिखा, इसका मतलब क्या हुआ, कि a और b को add कर दो, इन दोनों को add कर दो, और उसका जो value आया, यहां से, उठा के c में store कर दो, c वाले variable में, c वाले location पे store कर दो, इसे data को उठा के c वाले में store कर दो, अब यहां पे instruction जो है वो क्या है, computer का हमने instruction मेल ने क्या दिया, add का, हमने उसे कहा क्या, क्या करो, add करो, add करो, add करो, तो add क्या हो गया यहां पे हमारा instruction, यह पूरा हमारा instruction है, जो main instruction यह है हमारा की add करो गए, यह हमारा हो गए instruction, और दूसरा क्या है अब किस को इसको add करना है, A और B को, A को और B को, तो A और B हमारी क्या हो गए, data, और फिर क्या है, यह process supposed हो गया, इसके बाद क्या आएगा नेक्स्ट प्रोसेस क्या आएगा फिर से स्टोर अब यहां पर जो आया है सपोज कहीं पर है किसी जगहां पर है स्टोर करना है क्या करना है क्या करना है सपोज किसी सम जगहां पर है और इंस्ट्रक्शन दिया और आउ बी को आड कर दो और वो वेलु कहां कर दो करना है कि डेटा और इंस्ट्रक्शन को मेमरी में लोड करना जिसके लिए प्रोसेसर उनको आगे प्रोसेस कर सके हैं तो यह थे मया थों टमस आज के कि कंपाई वह लिंकर क्या होता है हो अब हाते हैं एक और इंपोर्डेंट टॉपिक पर ग्रामिंग से संबंदित ड्रक्राइफ जिसे होता है कि हम पहले पढ़ाई करते हैं आप क्लास देले रहे हैं क्लास का आप कम्प्टीट होने के का प्ली प्रोग्रामिंग में प्रोग्रामिंग में वहीं हैं suppose हमें पुरा program लिखा a और बी दो number से उनको add करने का तो प्रोर्ग्राम मातलूब क्या था ? suppose अभी हम code नहीं लिखते हैं हम लिखते हैं इसको हम क्या बोलते हैं यह steps है हमारे जो हमारे steps है यह है क्या है steps हमारे ? बेटर होगा हम इसको color अपना change कर लें ताकि visibility और clear हो, तो हमारे steps क्या है, steps जो हमने हैं, क्या करना रहता है, प्रोग्रामिंग में नहीं जा रहे हैं, इसको बोलते है algorithm, यह भी एक पार्ट है, प्रोग्रामिंग का बहुत इंपार्ट है, कि मतलब जो program है, वो कैसे होना है, उसमें क्या क्या होना है, उसको हम पहले स जा रहते हैं, फिर step by step, इस process को कैते हैं, यह जो हम बनाते हैं, आपे step by step solution, वो है algorithm, algorithm क्या है, आपे हम एक्जाम्पा अगल्स की definition लेएं, कि algorithm क्या है, algorithm क्या है, important term है आपे, algorithm क्या है, algorithm क्या है, step by step, simple size, step by step, solution to a problem. बस, solution to problem, मतलब कोई problem है, या कोई task है हमारा, वो करना है, उसका step by step क्या solution है, यही हमारा है, पूरा algorithm, अब steps क्या होंगे, steps को देखने के लिए, हम क्या करेंगे, सबसे पहले, यह steps को देखने के लिए, क्या होगा, कि यह जो, इसको हम थोड़ा ऊपर सरका देते हैं, और फिर से यहां से लिखते है steps जो अपने हैं, steps क्या होगा, सबसे पहला step क्या होगा, suppose हमें दो numbers को add करना है, दो numbers हैं, उनको पता नहीं है, वो user से लेना है, कि यह number, यह number user देगा, add करना है, सबसे पहला काम क्या होगा, user से number input कराना, input कहां कराएंगी, कहीं पर, कोई values तो होगी, हम पूछेंगे कि किसी को add करना है, क्या चाहिए उनके लिए, ऐलरी कहता है कि x औ y को add करो, यह तो होता है, math कैसे करता है, c equals, जैसे हम कहता है, c equals a plus b, अब यहां पर a भी कोई value आप डाल दीजिए, और b में कोई value डाल दीजिए, कोई value 5 यहां पर डाल दीजिए, 4 यहां पर डाल दीजिए, तो वहां पर जो इनका sum होके, जो 9 आया, वो यहां पर चला आता है, c में, यह तो process होता है, तो सबसे पहले इसके लिए, यहीं पर concept आता है, variables का, variables मतलब, ऐसे locations होता है, ऐसी memory में ऐसी जगहें होती है, जहां पर हम कोई value जो है, यूजर से लेके आपना processing करके वहां पर store कर सकते हैं, memory का मतलब क्या है, याददास्त, याददास्त मतलब कोई चीज आपने दिमांग में रखना, सेम computer में भी होता है, कोई value होती है, उसे हमें कहीं पर store करना है, अभी हमें आगे चलके उसका काम आएगा, तो उसको हम memory में store करते हैं, memory में कहीं कोई जहां पर store करेंगे, कोई particular location पर, तो उन location हो गाता है, suppose हमने location बना दी, इतनी ही है, इतनी बड़ी location है, इसका नाम दे दो ए, इसका नाम दे दो कि memory का नाम है, जब हमें जाना हो, जैसा हमें मालीज हमें कोई सामान रखना है कहीं पर, कि अभी हम हाथ में, सब्सक्राइब के लिए गए, वहां पर हमने कुछ सामान लिया, और grocery पर हम गए, grocery से सामान ले लिया, हमें फिर अब जाना है, हार्डवेर की दुकान पर, कुछ और लाना है, paint लाना है, कोई काम है, तो क्या करेंगे, वह अपना सामान ले के थोड़े न जाएंगे, उधना सारा weight होता है, क्या करेंगे, के पर पट्वर जगहां पर रख देंगे, अभी हम कुछ देर बाद आएंगे, अपना वह सामान ले आए, या हम काम कर रहा है, फिर इसको उठा लेंगे, यां से, कौन से दुगान पर रखा था, तो सामान आपको कहीं नहीं मिल पाएगा, इसलिए जो memories हम बनाते हैं कोई, तो उसका एक particular नाम देते हैं, कि जब हमें काम लगे, तो value जो हमने memory पर स्वेप की है, वह हम तुरंद हमें मिल जाए, तो एक variable बनाया हमने a नाम का, एक variable बनाने क का मतलब यहां पर क्या हुआ, एक memory location बनाया, जिसका नाम हमने देते है a, और एक और बनाली जिसका नाम देते है, हमने b, और यहां पर कोई value जो होगे, user save करेगा, तो इसको हम कहते है, इन्ने को कहते है, variables, तो सबते पहले हां पर आयाते है, सबते पहले काम क्या होगा है, create variables, यह एकदम से algorithm यही मतलब समझ लिए, कोई general इस पर कोई वो नहीं है, कोई यहां पर आपको command नहीं है, कि आपको इस तरह से करना है, इस तरह से करना है, वो आगे आप जब detail में जाएंगे, तो समझ में आगे, कि हाँ यह कुछ इसके set rules हैं, कि इसके according आप करना है, जिस कि steps क्या हो गए, algorithm क्या हो जाएगा, steps by step solutions का हो जाएगा, किसका हमारे जो program को हमें problem solve करना है, तो सबसे पहला क्या है, create variables, a, b, c, तीन variable हमें बना दिये, a, b, c, दूसरा क्या है, input करा लो भाई, मतलब user से value चाहिए, तो हमको input a and b, मतलब a और b में, जो values हैं हमारी, उनको input करा लो, उनको save करा लो user से, कि भाईया, a की value दे दीजे, b की value दे दीजे, इनको save करना है, फिर तीसरा क्या हो जाएगा, c को c में a plus b उठा के रख दो, c को as a plus b, लेकिन बस ही जो मैंने कहा, अभी हम की, एक कुछ set rules हैं, कि हाँ, इस हिसाब से आपका, इस way में, इस pattern पे आपका, ये step ऐसे लिखना है, जिससे क्या होगा, कि सामने वाले को समझ आए, अगर कोई आपको देख रहा algorithm, उसको तुरंट समझ में आजा, आपको बताना ना पड़े बैटके, कि यहाँ ये step का मतलब य है, ये step में ये हो रहा है, ये आपको खुछ से ना पताना पड़े, आराम से हो देखे, तैसे उस समझ में आ जाए, तो उसके लिए जो rules है, उनमें से एक दो rule है, ये equal to sign, हम equality check करने के लिए, जब हमने करना कि a plus b की value इसके c में save कर दो, उसके लिए ये symbol है, ये क्या मतलब कि a plus b की value है, वो हमने c में उठा के save करती, चौता काम क्या हुआ, c में a plus b की value आ गई, print कर दो c को, print c, ये इसको और बैसे बिए सकते हैं, आज क्योंकि हमें केवल अपनी समझ के लिए लिए लिखना है, display c, program algorithm का केवल काम ये होता है, कि हम जो programming में real में करने वाले हैं, उस को जो program हम लिखने वाले हैं, उसको हम अपनी भाशा में लिख लें, step by step, कि ये हमें step follow करने हैं, आगे चलने के लिए program में अपने, उस से फायदाई होगा, कि जब हम programming करेंगे, तो हमें सोचना नहीं पड़ेगा, उस टाइम पे, कि अब क्या करना है, हमारे पास लिखा लिखें, दोनों का मतलब सेम है, कि user को c की value दिखा दीजे आप, बस काम खातम, हो गया काम, create करना है सबसे पहले variables, उसके बाद a, b, c create करने है, a, b, c की value user से लेनी है, फिर c में a, b का sum करके c में store कर देना है, फिर c की value print कर देनी ही user को, simple सा ही काम था, अब आते हमारे कि testing क् लिए हमें जानना है कि program बनाए, अब program बन गया जब इस program बन गया, तब इसके testing होगे, testing का मतलब क्या वही, exam वाला, कि मतलब वो सही से program बना है कि नहीं बना है, कोई गलती तो नहीं रहगे टेस्टीं का मतलब यह होता है की प्रोग्राम में हम कोई जектив इनपूट की रूप में परेले से में किसा epid나ी को कुछ हमाई दिवाग में उनको इंपूट करेंगे उनको देंगे प्रोग्राम को और देखेंगे कि प्रोग्राम सही चलता है कि नहीं कुछ हमाई दिमाग में उनको इस इंपूट करेंगे उनको देंगे प्रोग्राम को और देखेंगे कि प्रोग्राम सही चलता है कि नहीं जो हम सोच रहें जैसा मतलब हमें पता है कि अगर पांच और चार को जोड़ेंगे तो नौ ही आएगा तो प्रोग्राम नौ दे रहा है कि 10 और 12 दे रहा है यह चेक करने के लिए हम क्या करते हैं तो इसी स्टेप को पूरे कुछ टेस्टिंग कहते हैं आप उसमें चाहे कुछ वैलियूज दीचे वह उसका ऐसा प्रोग्राम हो जो वैलियूज नहीं मांग रहा है आपसे मतलब जिसमें आपको इन्पुट कुछ न इन्पुट आप करने चाहिए प्रोग्राम पहले से पता हम क्या गया है अगर रिजल्ट यह आ गया तो क्या हो प्रोग्राम सही चला की गलाख चला बात है, प्रोग्राम इंदम से चला क्योंकि एक से 10 तक के बीच में, एक से 10 तक लेकर के वेल्यू जे ही चार यह पांच यह हैं, जो कि और नंबर हैं, और अगर गल्पहिं, सपोस्ट प्रोग्राम का आउडपुट यह आ रहा है, यह आ रहा है आउटपूट क्या मतलब हो है आपके कि प्रोग्राम में कुछ गढ़बड़ी है जिसके वज़े से यह उल्टा सिधा आउटपूट दे रहा है यह तो इवन नमबर को यह भी इवन नमबर है यह इनको उठाके आउटपूट में रख दे रहा है और एक और यह आएगी क्या हमें आउटपूट देना चाहिए उसे और क्या आउटपूट दे रहा है दोनों को हम कंपेर करेंगे अगर वह आउटपूट सेम आ रहा है जो हम चाह रहे हैं तो मतलब प्रोग्राम हमारा सही बना है यानि वह टेस्टिंग में पास हो गया और अगर वैल और जेखो पढ़ाए की नहीं वैसे उसको प्रोग्राम में फिन से जाएंगे देखेंगे कि प्रोग्राम में हमने गल्ती कहां कि और फिर गल्ती को सुधारेंगे फिर से ही है के टेस्टिंग कर एग यह आप सही दिया कि नहीं तो यह step होता है किस step को हम क्या कहते हैं टेस् तो उदर syntax तो अपने ही आप लिख जाएगा हाली हमको programming की खाली फिर उसक बेसिक सिखना है कि programming में Java में जो भी C++ है C है उसमें लिखते कैसे हैं अगर हम input यह लिख दी है यहाँ पे तो मतलब यह तो clear हो गया इतना 100% clear हो गया यह value जो है यह input है यह value जो है यह input लेगी यहाँ पे अब value input तो लेगी लेकिन कैसे होगा यह का हमारा हम उठाना है कि हमें syntax Java का क्या है input लेने के लिए वह हो जाएगा हमारा step clear है हमें कि हम input लेना है यहाँ तो algorithm मगर एक बार check हो जाएगा तो automatically हमारा program check हो जाएगा टेस्टिंग उसकी हो जाएगी वह आगे उसमें technical problems आ सकती है कि आप program incision लिख पाए तो हम फिलाहल algorithm को check करते हैं तो क्या करेंगे हमें पता है example लेते हैं कि 10 क्या है कि हमें पता है कि 10 और 12 को अगर add करेंगे तो कितना आने वाला है यह सिंपल सी बात है टेन प्लस 12 इकुल्स तो दस बारा को जोड़ेंगे तो 20 आएगा पक का हुआ पता है अब इन वैल्यूस को दिन सप्लाई करते हैं क्या है अब सब्सक्राइब और यह बन गया यह बन गया और यह बन गया और यह बन गया हमें पता है क्यों क्योंकि हमाएं पाद नाम है इनका मतलब एड्रस है हमारे पास इनका कि इस मेमरी पर इस जगह पर हमारे वैरियेबल्स बने हैं मतलब इस जगह पर हमारी मेमरी लोकेशन जो है यहां है इस जगह पर हमारे वैल्यूस स्टोर होंगे अब क्या हुआ हुआ A and B, अब A है, A और B को input करना है, A और B को, A में क्या हमने input किया है, हम A में 10 देख रहा है, और B में 12 दे रहा है, C में इसका result आ रहा है, तो A में आ गया 10, B में आ गया 12, तीसरा काम, इंपूट का काम हो गया, C equals A plus B, मतलब C में A plus B की value store दो, अब A plus B हम यहाँ पे करें, computer की computer क प्लस B को चोड़ेगा, 10 और 12 कितना होगा, 22, यहाँ पे आपको simple लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे आपको पता है कि जोड़ना क्या होता है, और computer कैसे जोड़ेगा, इसको जब हम आगे implement करेंगे, higher level पे, same as algorithms को, एक value लेगा, तो वहाँ पे आपको पहले से पता नहीं रहा कि आपको यह पता है, कि मैं यहाँ पे यह value डालूँगा, तो यह values आएगी, यह आनी चाहिए program से, लेकिन यह नहीं पता है कि यहाँ पे ओक कैसे आएंगी, वहाँ पे आपको one by one उस्टेप को चलाना है, यहाँ पे बहुत simple step है, इससे हम करना है, तो मैं पता है sum को तो वह आएगा, फिर भी हम चलाएंगे, क्योंकि हमें basic process समझना है कि testing होती ही कैसे है, यहाँ पे आए, यहाँ पे हमने program को values दी a plus b add किया, उसने फिर c में store किया, c में कितना आएगा 22, simple सी बात है, अब फिर क्या है, चौथा स्टा में print c या display c, c को display कर दूँ, अब क्या होगा, जो हमारी screen है, जो console जिसे बोलते है, इस screen को जहाँ पे हम inputs देते हैं और output हमको मिलता है, वो screen को क्या बोलते है, console बोलते है, console पे हमें क्या आया, यह जो भी हमारा output का screen है, उस पे हमारा क्या आया, print हुआ c, c की value कितनी है, अब हमने क्या दिया, यहाँ पे सबसे पहले हमने, सबसे पहले। दस ग्या और फिर बार रा किया और फिर पर बीकि वैल्यू थी ए हमारा कितना अगया कि मतलब प्रोग्राम मारा टेस्टिंग में पाइस आब गया कि प्रोग्राम नेगेटिव नंबर्स को जोड को देखेंगे कि माइनस 10 में अगर माइनस 12 जोड़ेंगे तो क्या होगा और वहां पर हमें चू की आउटफुट पता है खुद से कि पहले यह होना चाहिए प्रोग्राम अगर वही आउटफुट दे रहा है मतलब प्रोग्राम हो गया सही और इसी पूरे स्टेप वो वैल्यूज डाल करके निकालने को टेस्ट इन बोलते हैं यह हो गया अगला स्टेप पर क्या है डी वगिंग यह स्टेप क्या है मारा इसको बोलेंगे हैं डी बग यह गया जी बग गया क्या मतलब है बग का सब से और बग को निकालने का प्रोसेस सीकता है, बग को हटाने का प्रोसेस होता है, डीबगिंग, जैसे यहां पे, तो डीबगिंग है, अब यहां पे में वर्ड क्या है, इसमें बग, बग समझते हैं क्या होता है, बग क्या होता है, नॉर्मली में जो जनरल इंगलिश होती है, उ कि ऐसको निकॉलने का प्रॉसेस अब डी बग इंग में यह kıya मतलब अब बक यहां पर क्या मतलब क्या होता बहुक्तपर क्या होता है। प्रोग्रामिंग में हम किसे कहते हैं? एर्र को हो यह ए, ऐसी चीज जो हमारा प्रण को रांशा हो होएँ रहन नहीं होने दे, इसका मतलब क्या है? कि जैसे प्रोग्राम का आपने सिंटैक्स जो लिखाओ, वह गलत हो जाया मतलब programming language जैसे हैं हम Hindi बोलते हैं English बोलते हैं तो जैसे कहना है कि English में कहना है कि राम एक अच्छा लड़का है तो हम क्या लिख दें राम is a good boy तो यह तो सही हो गया और अगर हमें फिर रिखना है कि राम एक अच्छा लड़का था अगर यहां पर प्रॉब्लम यहां इतना बाएगी जब हम language जो कहती है उसके अगेंस्ट में चले जाएं मतलब जो language हमारी कह रही थी कि language कि यह के साथ में आपको यह चीजी होना है मतलब अगर आप singular subject यूज करते हैं तो उसके साथ में आपको जो verb है या जो यह वर्ब क्या helping verb है वह helping word आपको singular verb आली में लगानी है आप क्या लिख दें राम इस अच्छा रड़का है आप लिख दें राम आर एक गुड़ बॉई आप यहां पर देखें प्राव्ब्लम आगई तो रहें क्यों क्यों क्योंकि लाइंग्वज कहती है कि राम एक singular word है उसके साथ में आपको helping verb जो है वह singular यूज करना चाहिए singular typing और पिकल आओ कि क्या होगा आराम के साथ में इस होगा आप आर यूज कर रहे है मतलब आप language के syntax है उसके opposite पी जा रहा है मतलब language के syntax से आप गलत कर रहे है मतलब language के general definition है जो language के general rule है उसे आप तोड रहे है इसे क्या कहते है इस ताइप की समस्या को क्या करते है एरर कहते है इसे syntax error के जएक क्या Estado को क्या बोलते हैं इसे क्या बोलते है हे इन टाइप की errors करते हैं syntax errors on next syntax error का मतलब प्या है गे कि error ऐसी जो आप जो language की जो set rules है जो लैंगोज की रूल्स कुछ सेट हैं कुछ उसके कंडिशन्स हैं नियम हैं कि आपको इसी हिसाब से लाइंगोज में प्रोग्राम अपना लिखना है आप उसके अपोजिट पर चले जाए उससे अलग कर दें आप मतलब गलत कर दें उसे बोलते हैं इस टाइप की एरल को ब अदमी जिसको इंग्लिश आती है एक है जिसको खाली हिंदी आती है दोनों को आपसे बात करना हुआ तो ट्रांसलेटर को बुला अब समस्या हो गई कि राम आर क्या होता है राम के साथ मैंने मैं इस ही पढ़ा है मुझे कि राम जब लिखा तो इस ही होगा आर कहां से आ ग नहीं सकता यह गलत आप बोल रहे हैं अब वो अपनी इंटेलिजेंस यूज़ करें समझ जाए कि नहीं यह इस बोलना चारा है वो अलग बात है जो जन्रल है वो जो स्टेंडर्ड है वो क्या गएगा कि अगर वहां से ही गलत आपको मिल रहा है तो आप वो ट्रांसलेट कर जाएंगे जो लाइंगोश का रूल कहता है उसके आप अपोजिट में चले जाएंगे मतलब उससे अलग आप कर देंगे तो क्या हो जाएगा वहां पे वहां पे एर्र आजाएगी और वह कौन सी होगी सिंटैक्स होगी और सिंटैक्स क्या करी प्रोग्राम को रण ही नहीं है कि यह क्या चीज हैCloud तो पता ही नहीं है कि यह क्या सीज héँ तो क्मपाइलर क्या रूख जाएगा अरर देगा कि आप एर्र है यहां पर यह गलत चीज लिखाए लेकिन हैं मैं इसको ट्रांसलेट नहीं कर सकता हूं इस आप यह गलात है इस哪裡 Guys जो जो हम compile करने लगते हैं मतलब जो प्रोग्राम को translate करने लगते हैं तभी समस्य आ जाती है तभी errors आ जाती हैं तभी problems आ जाती हैं उन्हें compile time errors बोलते हैं उसका एक party है syntax error यह syntax error मतलब कि जब जो syntax हो language का मतलब जो लिखा है incorrect language मतलब simple सी बात है incorrect language का मतलब जो आपने भाशा का प्रियोग किया है मतलब आपने जो language यूज की है वह आपने गलत यूज की है वहाँ पे जो rule है उसके अगेंस्ट में है तो यह क्या होगा syntax error होगा आपने जो भाशा लिखी है वही गलत रिख दी यह syntax error है जहां पे प्रोग्राम रूप जाएगा तो इसको तो आप तुरंट चीर्च कर सकते ह इसको यह बोलते हैं इसको नहीं आएगा इसे केस है दूसरा केस है ौह बग बोलते हैं बग मतलब क्या होगा वोग गगा कि प्रोग्राम का आप जो compiler है उसको समझ नहीं आएगा कि गल्ती है आपे आगे चलके उगलती समझ में आएगी आपको जब आपका प्रोग्राम क्या करेगा वाला प्रोग्राम बनाय था तो हमने क्या लिखाता हूं पर अिस मिधLY बढ़े से को साइन कर्दो अमने लिखा कि यह खा है हमारा क्या था बारा उदस को एंटर कर रहे थे तो टेल टेन कोट 22 करके दे रहा था मैं प्राफलम कहा गई आपने गलती से टाइपिंग में स्टिक किया जान बूच्च किया कुछ भी वह आपने यहां पर यह लगा दिया यह स्टरिक है स्टार सिंबल है यह मल्टीप्लाई क है कि सामने वाले को समझ आए जाए तो रूल है तो रूप नतीenger है तो रूप इससे र्प्रेसिंट करते यह वाल है को किवर्डी एक कुलिट्टी उ जूर को यह वेल्यू इसमें अशाइन करने जर्ण वहां पर हम इस वा इस मार्परेटर का करते हैं इसको नहीं यूज़ करते हैं यह संबल है इस्टार का मतलब क्या होता है कि मल्टिप्लाई करो एस्टरिक इसे बोलते हैं अब यहां पर suppose हमने जो वह एक्जामपल हमारा है कि हम लिखना चाहते थे राम इस फार्ट बोई रान is a good boy, राम is a good boy, यह हम कहना चाहते थे हमने कह क्या दिया या हमने बोल क्या दिया उसमें, यह बोल दिया हमने, राम is a good boy. अब हमको समस्य आगई हमें समझ में आ गया कोई सामने पड़ा उसको क्या मतलब है हो सकता है किसी लड़की का नाम हो जो राम छीकी नाम- pilgrim लड़की और लड़की में common होते हैं वैसे यहां पर उसको क्या लएगा उसको थोड़ा अजीब तो लएगा तो है यह गरल का नाम राम कैसे है लेकिन उसे एरर नहीं हो कोई समस्या नहीं कहेगा वो ट्रांसलेटर यह देगा कि राम एक अच्छा लड़की है यह राम एक झालैंक downt you नहीं में हो हो सकता है लैंग्हूं की नाम यह लड़की का नाम आप राम नहीं लिख सकते हैं यह लैंग्विजा नहीं कहती है यह ग्रामर कह सकती है इसको अगलज नहीं किया करेगा यहां पर इसको तुरंट उठा के बॉल देगा कि राम एक अच्छी लड़क सामने वाला हिन्दी बोल रहा है वह और उसको पता है यहां पर राम का नाम यह नहीं हो सकता वहाँ भी oldu लेगा फ़ल्प जआल जाएगा है अगीज है अ कि हम 20 कि अ 2 के तो ए रहा है इ यह आना चाहिए हमारा टेस्टिंग में यह वारा टेस्ट से कि अपाल दे थे कारना किया रहा है नहीं हम और यहां, यह हम जो 20 कारे हैं, यह एक सो भी सो भी यह है हमारी बग यह लाया मतलpower, यह जो लाइंग Mm que मैं जब आप लिघ दिया महां तो program compile ही नहीं होगा, program कहेगा नहीं, यह गलत है, जो compiler कहेगा गलत है, यह मैं compile नहीं करूँगा, यह मैं translate ही नहीं करूँगा, that is called an error, एक compile time error है, यह एक bug है, और इसको हम अगर कहते हैं, तो एक logical error है, actually मैं इसको क्या बोलते हैं, computer language नहीं, logical error, logically, syntactically तो सही है, मतलब जो grammar है language का, वो कह रहा है, सही है, कोई issue नहीं है, लेकिन जो हम चाह रहे थे, वो नहीं होगा है, तो यह कहा है, एक bug है, इसको remove करने के process को हम कहते हैं, debugging, debugging का मतलब क्या होता है, कि यह bug को remove करना, मतलब, bug को remove करने का, यहीं मतलब हो गया है, कि जो हमारा program गलत output दे रहा है, मतलब program चल तुझा रहा है, लेकिन जो output आनी चाहिए, वो आ नहीं रही है, वो output नहीं आ रहा है, तो क्या करेगा program, bug करेगा, हम यहाँ पर debugging करेंगे, debugging का मतलब हम क्या करेंगी, कि हम values को देंगे, debugging होता है, debugger software होते हैं, उनकी मदद से भी करते हैं, और debugging हम खुद से भी करते हैं, खुद से कैसे, कि खुद से जो हम यह testing कर रहे थे, testing में जो आपने अभी इसे हम यह process को भोलते हैं, dry run, कि साबसे, dry run का मतलब क्या है, कि मतलब हम पर चीए करते हैं कंब्यूटर को नहीं देते हैं और देख रहे हैं यहां पर की ऑना हो रहा है अब हमारा प्रोग्राम करो प्रोग्राम यह बन गया है हमने डीबगिंग की यहां पे दस दिया यहां पे बारा दिया वेरियबल बने तस और बारा वेलिव आई अभी सी में कोई वैल्यू नहीं है खाली ए और बी में वैल्यू जो आई वह दस बारा ही मतलब सेकें इस्टेफ मारा कम्लीट हो गया अब सबस्क्राइए भी यहीन हैं हम यहां पर प्लस की जगां पर हो इसपो जाब देगे इसको हम ना दिंगे इससे क्या होगा हमारा value फिर से वही जो हमारा आना चाहिए था जो वही सही value हमारी याने 22 आने लएगे यह है हमारा debugging का process मतलब कि जो program हमारा misbehave कर रहा है या unexpected values दे रहा है उनको remove करने का उस problem को remove करने का जो process है उसे हम बोलते हैं debugging यह होता है दूसरा हमने भी क्या देखा था क्या देखा था क्या देखा था logical यह होती है जो mainly आपको फाकी देती है मतलब आप जो लिखे है वो सही लिखे है रूल के हिसाब से हो सही है लेकिन जो आप लिखना चाह रहे थे वह नहीं लिख पाए है वहाँ पर वह प्रोग्राम से है तो यह logical errors हो जाएंगी logical errors मतलब वहीं कि आपका जो value आप दे रहे हैं वह आप language के हिसाब सही है आपके हिसाब से गलत है यह होगे हमारा बग कि बग क्या होता है और बग का एक example देखना हो क्योंकि debugging जो debugging है सबसे important step debugging ही है जब आप debugging करते हैं तो आपको सब्सक्राइब कर रहे हैं आप गलती कहां कहां कर सकते हैं और वहां से आप फिर गलतियां सुधारते हैं यह compile time errors जो होती है इनमें समस्या होती है क्योंकि यह run आराम से हो जाती है इनको कोई समस्या नहीं होती है यह आराम से रण हो जाएंगे जब आपको values आने लगेंगी आपको जब आउट पूट आएगा तो वह आपका अलग आएगा unexpected आएगा जो आप सोच रहे हैं उससे बहुत अलग आएग तो debugging का process होता है और debugging को एक और example लेकर समझते हैं कि debugging में और कहां गलती हो सकती है तो debugging के लिए एक चोटी सी गलती और हो सकती है मतलब एक और टाइप की चीज़ है एक टाइप की error ही कहते हैं उनको जिनको हम runtime errors होते हैं अभी हमने पिछले में कहा देगा था compile time errors इने खुद रुख जाता है compile नहीं करता है अब आते हैं runtime errors पे कि जो compiler run तो कर देता है बाद में आपको समस्य आती है क्या समस्य आती है हमने फिर program लिखा जो program था क्या था हम algorithm में लिख चलते हैं अभी क्योंकि हमने java की syntax नहीं पढ़े है कि java में कैसे क्या होता है तो अभी हम simple algorithm पे चलते हैं क्या है create variables सबसे पहले create variables where सम लिख दिये variables क्या क्या a b c a दूसरा क्या है input a b a और b को input करो मतलब user से read करो c में a divided by b की value रह दो c में a divided by b की value रह दो c में a divided by b की value रह दो चौथा क्या है displace c हो गया आनमारा complete मतलब क्या करना है हमें आपे simple program का हमें objective समझ में आ रहा है कि program क्या करेगा है पर हमें एक value को दूसरे value से divide करेगा हमें जो division का जो quotient है मतलब जो भागफल है वो हमको देगा वो हमें यहां पर print करेगा तो आप फिर हम रिसकी testing करते हैं testing सबसे पहले यहां देखिए जो sequence होता है जो sequence होता है हाँ एक बाहर एक important चीज़ कि program को लिखने का प्रोग्रामिंग का sequence क्या होता है कैसे programming हम बनाते हैं यह class हमारी अभी जब over होगी आज यह class हमारी over होगी जब हम basic six चुके होंगे कि प्रोग्रामिंग में कैसे start करते हैं कैसे लिखते हैं क्या तरीका होता है कहां पर समस्याय आती है मतलब errors कहां कहां आती है उनको दूर कैसे करते हैं फिर हम चलेंगे अगली class में चलेंगे हम जावा के basics पे करते हैं तो क्या step कब होता है कौन सा step कब होता है ठीक है सबसे पहला सबसे पहला होता है algorithm development सबसे पहला step यह होता है कि हम जो algorithm है वो बनाते है program का algorithm क्या वही step by step solution to a problem हम problem को देखते हैं कि यह problem हमारी है उसमें क्या solution है उसका उसको हम अपनी भाशा में एक आसान सी भाशा में हम सबसे लिख लेते हैं कि हमें यह करना है उसके बाद यह करना है तब हमारा रिजल्ट आएगा तो सबसे पहले आप algorithm बना लीजिए अपने दिमाग में दिविडेंड होगा और फिर उसके बाद हम C में A को B से डिवाइड कर देंगे और C में उसके बाइल स्टोर कर देंगे फिर डिस्प्ले सी मालब C को हम यूजर को डिस्प्ले कर देंगे यह हमारा algorithm हो गया सबसे पहले फिर दूसरा step क्या होगा राइड दप्रोगाम मतलब हमाज जो अल्गॉर्थम बन गया अब उसके अकॉर्डिंग उस अल्गॉर्थम के steps को हम जो लाइंगुज है जो लाइंगुज हम यूज कर रहे हैं इसमें और बीच में बहुत सारे steps हम अभी मिस कर रहे हैं मिस क्या हम उसको जान बूच के छोड़ रहे हैं क्योंकि वो unnecessary steps है जैसे कि यहाँ पर आप कहीं कहीं बुक्स में देखें तो यहाँ पर एक चूज करेंगे क्या जैसे आपको suppose AI का प्रोग्राम करना है artificial intelligence का अब वहां पे अगर आप बैटके C में आप artificial intelligence का प्रोग्राम करते हैं तो आप पढ़े लिखे बेवकूफ हैं किसाब से क्योंकि आप वहां पी पढ़े आप जानते हैं C भी आप जानते हैं जावा भी जानते हैं वहां पर आप इंटरनेट पे चलाना है तो आप उसको simple पता है कि आप उसको C मैंने कहेंगे python में जल्दी नहीं करेंगे आप Java यूज करेंगे जावा नेटवर्किंग के लिए ही बनी होती है में जावा के जो development होता है अभी आम चलेंगे जब Java की history में Java क्यों बना क्यों Java की need हुई पहले से C++ थी ही तो Java को फिर क्यों बनाया गया क्या काम लगा ऐसा एक और programming language लाइगी इसलिए Java networking के लिए थी क्यों networking में आसानी थी वो आगे हम पढ़ेंगे तो आपको ये अपने आप समझ हो जाएगा दिए-दिरे कि हम कौन सिख्र काम के लिए कौन से प्रोग्राम और ये कभी-कभी special cases में होता है वरना हर काम को जादर कामों को आप किसी भी language में कोई प्रोग्राम लिख सकते हैं addition है banking software है या आपको railways का ticketing है कोजी भी software है जो आप ये software आप किसी भी language में आपने इसाब से चूज़ करेंगे जिस language में आप comfortable हो हम यहाँ Java सीख रहे हैं तो हम यहाँ बात जो करेंगे Java की ही करेंगे बाकी languages की नहीं करेंगे तो यह एक हिसाब से इस परस्पेक्टिब में unnecessary step है इस परस्पेक्टिब में आपको कहीं में जिसे आप AI वाला में ने एजांपल दिया AI वाले में यह एक बहुत ज़रूरी step है आपको वहाँ पता होना इस पर आप सीधा translate की रही है translate का मतलब क्या होता है translate का यहाँ पर क्या मतलब होगा यह जो algorithm आप ने बनाया उस algorithm को आप program जो है आप जो language यूज करना चाहते हैं जया Java हम यूज करने हैं उसके syntax जो है उसके जो rules है उसके according आप program को लिखें तो algorithm बनाया उसके बाद हमने program लि compilation तीसरा यह होगा compilation मतलब आप program को compile कीचे तो इस पर क्या होगा इससे प्रोग्राम इससे compilation में दो काम होता है क्या काम होगा इससे दो काम होगा पहला आपको errors जो होंगी जो syntax errors होंगी, syntax errors, errors remove हो जाएंगी क्योंकि जब तक आपका program सही नहीं होगा syntactically, grammatically वहाँ पे language के according तक तक वो compile ही नहीं होगा तो यहाँ पेरस और दूसरा आप कराएंगे जो होगा वो translate हो जाएगा आपका program translate हो जाएगा आगे machine code में आगे आपको काम करने के लिए, आपको run कराने के लिए चौथा जो होगा वो आपको run कीजिए, running and testing, running का मतलब खाली running नहीं करना है, खाली उसको run नहीं करना है, कि run कर दिए program चल रहा है, जैसा मन हो जैसा, testing मतलब वहाँ पे आप कुछ set variables हैं, set values हैं पहले से, जो previously decided रहेंगे आपकी, यह values हमाई previously decided हैं, उनके according में यह हाँ आपन यह values को use करके ही हम अपना program लिखेंगे आगे, वो testing के लिए रहेगा, तो आप कुछ values decide के लिजे कि हम यह तीन values डालेंगे इसमें, और यह program का output क्या आता है, तो यह हो गया हमार testing, और उसके बाद के step आया था, यह कौन तीसरा step था, यह चौथा step था, पांचवा step यहाँ प लेवल बड़ा है, तो आप बहुत enough chances हैं कि आपके program में bugs तो होगी, क्योंकि यही तरीका है जिससे हम सीखते हैं, जो आप बड़े बड़े programmers होते हैं, वो programmers अच्छे क्यों होते हैं, अच्छी programming क्यों क्यों काते हैं, क्योंकि वो debugging के step से बहुत thoroughly गया है, बहुत thoroughly उन्हों debugging स अच्छी की है, क्योंकि वो अपने हिसाफ से सोचते, algorithm बनाते हैं, उसके recording program लिखते हैं, जब error आती है, तब तो compiler time error से remove कर देते हैं, कि हाँ ये language का ये rules हैं, तो ये rules के recording में चलना है, फिर जब समस्या में आते हैं, जब bugs आती हैं, बगस का मतलब यहीं, यह जो bugs हैं, bugs यह यह मतलब कि program आप जो चाह रहे हैं, उसके recording program लिखते हैं, वहाँ पे आपको errors आती हैं, तो आप वो जो errors आप remove करते हैं, यह run time errors हो यह bugs हो, मतलब आपको program उस type से नहीं चल रहा है, तो debugging बहुत अच्छे से करते हैं, बहुत ज़्यादा बार नों debugging कि होते हैं, बहुत बहु जब यह समझ से आ रही है, तो इसका root है वो कहा हो सकता है, आपको समझ में आ जाएगा, debugging आप जब करेंगे, तो फिर आप क्या होता है, कि debugging करेंगे, यह necessary step है कि किसी भी अच्छे program का, कि आप programming जब कर रहे हैं, तो आप उसको debug करेंगे, मतलब उसमें bug जो आ रही है, जब आप testing करेंगे, तो इसमें bugs आएंगी, मतलब कि जो आप expected values है, वो आप डालेंगे, तो आपको जो expected results है, वो नहीं मिलेंगे, तो वहाँ पे आप debugging करेंगे, program को आप फिर से device करेंगे, और फिर से debugging करने के बाद जब आखो लगे, हाँ मैंने सब सही कर लिया, फिर से यह step, फ फिर से आपको debugging करने के बाद, फिर से compile करेंगे, फिर से, मतलब उसको फिर से translate कीजिए, errors check कीजिए, translate हो जाएगा, फिर से आप run करके test कीजिए, अपने values पे, और जब तक यह complete नहीं हो जाता, पूरी तरह से cycle, यह आपको program bug free हो जाता है, इसे बोलता है debugging step, तो यह क्या था, debugging को हम इसी page पे लिख सकते हैं, तोड़ इसी जगह बना करके, इसे आसान हो जाएगा, यह पूरा एक page में आ जाएगा, debugging, मतलब program से bugs को remove करने, यह हुआ हमारा sequence होता है program को लिखने का, कि program हो actually अपना लिखते कैसे है, तो यहाँ पे testing करेंगे, यहाँ पे debugging सामज में आ गया कि अब यहाँ पे debugging वाले step को लगता है, मतलब हमारा algorithm तो बन गया, फिलहाल हमें program की जरूरत नहीं है, और हम कर भी नहीं सकते, क्योंकि हम syntax नहीं है, कैसे Java का syntax क्या है, कैसे होगा, तो अभी हम algorithm में ही testing करेंगे, मतलब यह step फिलहाल के लिए हम, यह step हम skip कर रहे है, skip इस लि अब यहाँ प्योर syntax क्योर्डी नहीं लिख पाया है, तो सबसे पहरे testing करते है, testing के लिए dry run वाली testing करेंगे हम, compile कर आके नहीं, values को हम सीधर डालेंगे, कि जब values डाल रहे हैं, तो हमने values क्या डाली यहाँ पे, यह program है हमारे पास, यह values हमने क्या डाली, A पर B था, A में हमने क्या enter क्या, A में हमने क्या enter क्या , वह ही अपना है, A में Kिया 10 और B में क्या 5, अब यहाँ पे क्या ऐगा A lessны, तो क्या क्या आएगा 5 और divided होके क्या बचएगा यहाँ से 2 आईगा oever all, 5 Dollar 10 और यहाँ पे क्या आएगा C में 2 आढएगा, और display C में क्या आएगा, और हुआ प्रसे इसमें अपनी कुछ और थोड़ी मज़े दार जो हमारे test cases होते हैं जो इस दिनुग हम बोलते हैं कि boundary cases एकसाब से कि मतलब जहां पर प्रोग्राम का break होने का प्रोग्राम को crash होने का ज्यादा से ज्यादा चांसे कि प्रोग्राम यहां पर गड़ आएगा तो वहां पर अन्दाजा लगाई मैँ अगर दस कि यहां 5 कर देंगी जो प्रोग्राम लिख पाएंगे आए जो प्रोग्राम बहुत इंपॉर्टन फीच्छा है कि जावा जो प्रोग्राम रोबस्ट होते हैं मतलब वो जल्दी डगमगाते नहीं है जो प्रोग्राम आप एक बार लिख देते हैं जो अच्छे से एक बार आप टेस्टिंग करके प्रोग्राम बना देते हैं वो रोबस्ट होते हैं मतलब आप उनको फोड़ा से इधर बार वालिव भी देंगे तो भी वह अपने थमे रहेंगे लड़कडाएंगे निए तो इसको मैं दूँगा टू और इसको मैं दूँगा जीरो अब सोचें यहां पर क्या होगा यह टू आया है यहां पर अब यहां पर क्या होगा प्रोग्राम सोचिए क्या करेगा प्रोग्राम जो हम बनाएंगे तो प्रोग्राम क्या करेगा प्रोग्राम यहां पर लड़ लट खड़ाएगा मतल्ब इहां पर लट खड़ाएगा मतलब यहां पर वह crash होगा एगा, किसी नंबर को जीरो से डिवाइड करेंगे वो इन्विनिटी आता है या उन्डिफाइड बोलते हैं अप्वाम कि वह पे क्या वैलु आए गी कुछ नहीं पता है जीरो से आप डिवाइड करते रही है जीरो ही आने वाला है तो नंबर आप कभी नःच पाएगे यहां पर आपको सुन्दर साइदम प्यारा से लिख के आएगा डिवाइड बाइड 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 जीडो एर्र यह एक्जैक्ट नहीं लिखा मैंने कि हो सकता थोड़ा से जो लांगविज हो जो आपका प्रोग्राम का जो लिख रहा है आए कांसोल में लेकिन मैं में इसक मुझसे नहीं हो पाएगा जीरो से मैं डिवाइड नहीं कर पाऊँगा यहां पर ही बोलते हैं इन टाइप की चीज़ों को बोलते हैं exceptions exceptions क्या होती है exceptions are run time errors जैसे अभी हमने देखा था compile time errors इसलिए मैं हमें क्या देखा था compile time errors मतलब हम जब compile कर रहे तो जो translator था हमारा compiler था उसको समझ में नहीं आई थी value तो वह क्या किया था वहीं रुख गया था पताया था यह आपका line यहां पर गड़बड़ी है मैं इसको translate नहीं कर सकता वह ऐसा time में हमारा compile तो हो गया लेकिन run नहीं हो पाएगा यहां पर भाई देगा यहां पर runtime error देगा यानि exception देगा एक exception दो करेगा कि आप divide by zero करें आप zero से divide करने कोशिश कर रहे है ठीक है तो यह हो गई हमारी runtime error इसे हम क्या बोलेंगे runtime error या exception बोलेंगे exception बोलेंगे इन टाइप की चीज़े हम बोलते है exception तो error क्या हो गई एक syntax error हो गई एक syntax हो गई syntax error एक क्या हो गई हमारी syntax error दूसरी हमारी logical error और तीसरी क्या हो गई हमारी runtime यह क्या है syntax error क्या है यह compile time error है यह क्या है compile time error है compile time में आएगे compiler इसको तुरह पकड़ लेगा कि यह गढ़बड है logical error क्या है logical errors वो है जो आपकी bugs को generate करती है इनसे आपको क्या मिलता है आपको इसे प्रोग्राम में bugs आते हैं bugs मतलब unexpected behavior मतलब misbehave करेगा program आपका आप जो चाह रहे हैं प्रोग्राम रन तो कर जाएगा लेकिन आप जो चाह रहे हैं वह value नहीं आने पाएगी क्यों क्योंकि आपने वहाँ पर लॉजिकली कोई गलत चीज देखिए और यह तीसरा है runtime error यह क्या करता है यह आपके exceptions को generate करता है जावा में exceptions को आपको generate करता है exceptions क्या वही चीज मतलब as the conditions यहाँ पर आपका compiler लटक गया था compiler रुख गया था कि मैं compile नहीं करता हूंगा translate नहीं कर पाऊंगा यहाँ पर आपका tua profit बग्स को generate करती है मतलब unexpected behavior और जो runtime errors होती है वह क्या sigtions को generate और यह सब sel टयू ट्रम्स पढ़ें compiler क्या होताहे जहां पर जैसे हयाँ है ,प्छले वाले प्रूग्रम में हमने देका यहां डिखा न हम समझेत नहीहां पर जशती नेह को करना है करने कิके अवह नंब इसको प्रणों करने के वह पिल जो बाइन की कोशिश के यह तो वह कंपाइल है वह लाइन में या तो यह पर दीकुलर में के प्रणु Раз refugee mph के रही है यह आ यह वहां आपको हैं कि यहां आपको फ्रिड़ाइब हैं आपको डृ yag या फिर अगर 0 डाल भी देगा तो हम पहले उसको चेक करनेंगे कि अगर यह value 0 है तो हम divide पर जाएंगे नहीं, सीधा हम भी बोल देंगे कि आपका आपने गलत value दी है, invalid input है आपका, हम आप divide करेंगे ही नहीं, तो यह हमारा होगा यहाँ पर debugging, इस type से करेंगे, line number देगे कि कि लाइन पर हमारा समस्य आ रही है कि इस line में हमारा exception आ रहा है और वहाँ सुरूगे लिए, तो यह था हमारा आज का जो basic था, हमने आज सीखा कि आज programming के जो basics हैं वो clear हो गया हमारे, कि यह programming में कुछ steps हैं, कुछ terminologies हैं, जिनको हमें जानना बहुत जरूरी है, ताकि हम Java programming में गुस्पाएं, कि Java programming में हम enter हो पाएं, कि Java में हम programs कैसे लिखेंगे, और एक सबसे important, एक robust program कैसे लिखेंगे, robust program का मतलब यहीं कि ऐसा program जो लटके ना, मतलब जब आप उसको जो extreme cases होते हैं, जो boundary conditions होते हैं, उन्हें लिख जाएं, जब divide time पे आप 0 दे दे या आपको addition time पे आप बहुत बड़ा number दे दे, वहाँ पे आपको program डगमगाये नहीं, वो सही चले value, value ना दे ओठीक है, कोई बात नहीं, वो बोल दे कि आपको program गलत है, आपने गलत values डाली है, लेकिन वहाँ पे यह exceptions हो गयरा नहीं आए, इसको हम कहते है, robustness बोलते हैं, तो यह जब हम decide कर लेते हैं कि आज हमने क्या पूरा देखा, overall, तो आज सबसे पहले हमने linker देखा, जो सब अलग-अलग modules को एक में link रहता है, module मतलब अलग छोटे टे parts होते हैं, प्रोग्राम को, छोटे टे parts में हम तोड़ देते हैं, तो यह था हमारा linker का का काम, कि उन सब parts को, modules को एक में होता है, जो हमारे program को, जो instructions होते हैं, और जो data values होती है, उनको memory में load करता है, ताकि processor उनको process कर पाए, यह loader था, तीसरा हमारा क्या था भाई, तीसरा हमारा यह था, थोड़ा ऊपर चला गया, यह हमारा जो था, algorithm क्या होता है, हमने थोड़ा सामझा था, कि algorithm में क्या होता है step by step solution to a problem, किसी problem का step by step solution होता है, algorithm, यह था, और उसके बाद पर हम देखा था, कि अगर program को हम कराएंगे, तो हम जो एक दूतरा important चीज जो आई थी, testing, यहाँ पर आई थी, algorithm लिखने के लिए हमें सब से बलाया थी, कि testing क्या होती है, testing program की कैसे करते है, यह यहाँ पर, loader के ब जोटा सा, दो numbers को एड करने का, फिर उनमें हमने numbers की, एदस ओ, ए और बी की values डाली थी, और चेक किया था, कि हमारा final जो result आ रहा है, वो क्या आ रहा है, तो यह था हमारा testing, linker हो गया, loader हो गया, testing हो गया, फिर आया हमारा सब से important वाला step, जो सब से last में करते हैं, यह सब से प्रोई होता है, debugging, मतलब testing के समय पे, expected output ना आये, तो वहाँ पर हम प्रोग्राम में करते हैं, प्रोग्राम भाई, बगी है, यह प्रोग्राम में आपके bugs हैं, तो प्रोग्राम से bugs को remove करने की process को कहते हैं, debugging, debugging के लिए, क्या होते हैं, हमें कुछ terms जाने थे, terms क्या थे हमार यह थे, terms क्या होती है, logical error क्या होती है, और runtime error क्या होती है, यह हमने जाना syntax error होती है, जो compile time pair देते है, compiler, logical errors होती है, जो हम na compiler न detect कर पाता है, न हम detect कर पाते हैं, last में हमाई program को improper execution करते हैं, बतलब program जो हमान चार हैं, वो नहीं आएगा, वो bugs को create करते हैं, और फिर हमारा रूट ढायाती है, रून टाइम, यह शाए हैं, जो लास्ट में रॉच्सर हैं जो इसे मंजने नहीं कर सकते हैं तो यह तीन थी हमारी बेशिकोंस हमें के लिए समझनी करने के बाद जहां पर हमें गलती है उस गल्ती कोुन सुझारते सिक्वेंस क्या है सबसे पहले algorithm development algorithm बना ले मतलब आप बना ले कि step by step आप जो problem है उसको solve कैसे करेंगे वो हो जाएगा आपका algorithm उसके पाद आपका आएगा program की writing मतलब आप program लिखिए जावा में जो भी language आपके उसमें program आप लिखिए मतलब algorithm को आप exam convert कर दीजिए उसके language के rules क recording एक प्रोग्राम में यह हो गया आपका algorithm के बाद program लिखना उसके बाद इस रस्ट पाया था compilation compile करना मतलब compiler को देना उसको translate करने के लिए तो compiler दो काम कर देगा हमारा एक तो errors को check कर देगा कि कोई errors होंगी compile time वाली तो उनको remove कर देंगे हम उसके बाद फिरो translate कर देगा उसको machine code में आनि byte code में जावा के case में क्या होगा byte code में उसके बाद हम वो byte code को उठाके देंगे JVM को running कर आएंगे JVM को देंगे कि आप इसको interpret करके line by line आप processor को दीजिए हम अपना काम शुरू करते हैं मतलब इसको हम जो fixed values हैं जो हम पहले सोच के आए घर से यह values देंगे इस program को वो program के हम वो values और देखेंगे कि व only result आ चाहा है जो आ रहा है जो आम चाह रहे आ रही है देखेए कि कि नहीं इस इस स्टेप को क्या बोलेंगे testing रन कर आ akin हम को टेस्ट करेंगे और testing की में अगर समस्य आ आएगी मतलब जो हम program विद्ग करेंगे, और जो समस्या आ रही है, उसको यहां पर हम उसका solution करेंगे, मतलब उस problem प्रॉब्लम को जो statement, जो हमारा step है, जहां problem आ रही है, उसको हम change करेंगे. Step को modify करेंगे, और अपना program, फिर सही तरीके से लिखेंगे, फिर से दिसरे step पे आएँगे, फिर compile करके उसको run करा कि testing करेंगे और इस तरह से हम पूरा final program बना पाएंगे तो ये थी हमारी programming के सारी basic terminology तो जो थी programming जो हम आगी use करने वाले हैं बहुत frequently use करने वाले है एक program आप लिखेंगे तो उसमें एक terms compiler क्या है एक linker क्या है especially compiler और ये exceptions और errors और bugs ये बहुत आएंगे आपके बार बार आएंगे उसको समझने के लिए हमने terminology सीखी और आपके बाद अगली class में हम सीखेंगे कि Java basics Java के थोड़ी सिखेंगे कि Java सोने समझेंगे Java क्यों आई history क्या थी Java की क्या advantages है Java के मतलब किसलिये Java का invention हुआ क्या advantages है जो इसके साथ आए जो problems को इसने solve किया और फिर कि Java के features क्या है क्या-क्या है जिसके वज़े से Java इतनी popular language बनी मतलब जो इतनी साह languages है उनकी लिस्ट में Java एक अच्छा का सा नाम पर आता है क्या reason था तो यहां से हम यह अगली class में सीखेंगे आज ही class यही पेंड होती है आप अगर वीडियो अच्छे लगे तो चाहिए वीडियो को like कर दीजिए और जो भी प्रोग्रामिंग और कंप्यूटर के लवर्स हैं उनके बीच में शेर कर दीजिए आपके friends के family members के अप में कि वो जान जाएं वो भी सीख जाएं कि प्रोग्रामिंग में कैसे जो basic terminologies हैं वो क्या हैं और कैसे यूज़ करते हैं आगे बहने हम उनको अब Java के साथ में continue करेंगे Thank you very much for visiting Unique Online Guru